हाँ तो मेरे हीरो, मैं पंकज यादव, कैसे हो आप सभी? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से स्टडी आप लोग कर रहे होंगे। इस video में मैं आपको बताने वाला हूं सर, board exam 2025 में Topper आप कैसे बनेंगे, इस पर हम चर्चा करेंगे, ठीक है। अब मैं आपको बता दूं कि यदि अगर आपको ऑनलाइन टेस्ट देना है तो गूगल में सर्च कर लीजिएगा pankajstudycentre.com, वहां पे जाकर के ऑनलाइन टेस्ट दे सकते हैं, ठीक है। तो रही बात भाई, हमारा जो टॉपिक है वो board exam 2025 में हम Topper kaise bane सकते हैं, किन किन बातों पर ध्यान देना है, वो मैं आपको बताने वाला हूं भाई। तो सबसे पहले आपके मन में क्या आना चाहिए, आप पहले सोचो, क्योंकि कहा जाता है जैसा आप सोचोगे वैसा ही बनोगे, है ना। लेकिन सोचने के साथ साथ वैसा काम भी करना होता है। मैं उदाहरण के लिए मैं समझा दूं कि सोच के ऊपर कैसे डिपेंड करता है कि जैसा हम सोचते हैं वैसा ही बनता है, वो मैं आपको बताने वाला हूं, ठीक है, राइट। देखो, अमेरिका का एक कैदी था, ठीक है, अमेरिका का एक कैदी था, उसको कहा गया कि दुनिया का जो सबसे जहरीला सांप है उस सांप से मैं डसवाऊंगा। तो उसको दिखा दिया गया कि इस सांप से मैं तुमको डसवाने वाला हूं और तुरंत ही आप यानी तुम्हारा मौत हो जाएगा, राइट। तो उस कैदी को दिखा दिया, उसके बाद उसके शकल पे काला कपड़ा से उसे बांध दिया गया और बांधने के बाद क्या हुआ, उसके पैर में सुई चुभा दिया। सुई चुभाया तो समझो वो मर गया, सुई के कारण वो मर गया। और जब उसका पोस्टमार्टम किया गया तो उसके बॉडी में पाया गया क्या जानते हैं, जहरीले सांप का जहर पाया गया भाई, है ना। तो जैसा सोचोगे वैसा ही बनोगे, है ना, ये होता है। तो आप पॉजिटिव वे में सोचो, है ना, कि भाई आप सोचो कि हमें Topper बनना है, तो उसके प्रति जो आपके बहुत सारे हार्मोन जो है पॉजिटिव हार्मोन रिलीज होंगे कि भाई चलो हमें तो भाई Topper बनना है, है ना। तो उसके प्रति आप सोचोगे, तो पहले सोचो कि हमें करना क्या है, हमें क्या बनना है, तो Topper बनना है, है ना। अगर Topper बनना है तो अभी से ही बढ़िया से पढ़ाई स्टार्ट कर दो, नहीं तो फिर अगर आपको सेकंड करना है, फर्स्ट करना है, है ना, इसी में खुश होना है, तो भाई दो से तीन महीने में भी गेस वगैरह, गेस पेपर जो आता है उसको रगड़ दो तो भी पास हो जाते हैं। लेकिन Topper बनने के लिए भाई आपको नियमित रूप से, है ना, अभी से ही पढ़ना होगा, है ना, इस बात को ध्यान रखना, ओके। और हाँ, बहुत सारे बच्चों का मिसकंसेप्ट रहता है कि भाई क्या रहता है कि अरे ग्यारह घंटा पढ़ेंगे, बारह घंटा पढ़ेंगे तो ही Topper बनेंगे, है ना। ऐसा कुछ नहीं है। मैंने बहुतों को देखा है कि भाई ग्यारह घंटा बारह घंटा पढ़ने वाले भी फेल हो जाते हैं, वो अच्छे परफॉर्मेंस नहीं कर पाते हैं।
क्योंकि यार वो फोकस नहीं किया है, मतलब अच्छे से नहीं पढ़ा है, पढ़ रहे हैं ध्यान कहीं और, है ना, तो ऐसा भी हो जाता है। तो मैं कुछ चीज़ मैं आपको बताने वाला हूं सर, तो चलिए हम शुरू करते हैं। अब लो मेरे भाई आगे बढ़ते हैं, क्या मैं आपको बताने वाला हूं देख लेना, ठीक है। हाँ तो भाई मेरे याद रखना कि जैसे कि आपको भाई लाना है board exam में, चलो 95% मार्क्स, है ना, कि भाई हमें Topper करना है, यानी टॉप Topper बनना है, और 95% मार्क जो है ना वो कैसे भी अचीव करना है, ओके। तो भाई आपको लाना है तो उसके प्रति तो भाई मेहनत करना पड़ेगा, ऐसा नहीं कि सोच लिए तो हो जाएगा, है कि नहीं। सोचने के प्रति उस तरीके से आपको काम भी करना होगा ना सर, है ना। तो भाई आपको 95% मार्क्स लाना है तो उसके लिए आपको काम करना पड़ेगा। सबसे पहली जरूरी क्या है सर, तो पढ़ना तो एकदम जरूरी है कि भाई किसी भी तरीके से आपको पढ़ना है। क्या करना है सर, पढ़ना है, है ना। उसके बाद आपको समय समय पे क्या करना है, रिवीजन करना है। क्या करना है सर, तो रिवीजन करना है, है ना, समय समय पे रिवीजन, क्योंकि कहा जाता है सर रिवीजन में ही डिवीजन है, है ना। तो भाई रिवीजन तो करना ही पड़ेगा, है ना। और पढ़ना क्या है भाई, कोई एक ही सब्जेक्ट पढ़ना है क्या? नहीं मेरे भाई, आपको टोटल सब्जेक्ट पढ़ना है, टोटल सब्जेक्ट को आपको प्राथमिकता देना है। ऐसा नहीं कि केवल मैथ को दे दो, है ना, ऐसा नहीं कि केवल साइंस को दे दो। हाँ ऐसा हो सकता है कि अगर आपको ज्यादा रुचि है मैथ साइंस में तो मैथ साइंस में ज्यादा समय दे दो, है ना। बाकी में तो आपको देना ही पड़ेगा। चलो उसमें चार घंटा दे दिए, अरे कम से कम इंग्लिश में आधो घंटा दो, है ना, एक को घंटा दो, लेकिन सब सब्जेक्ट में आपको समय देना है, है ना। जैसे कि गणित हो गया, राइट, गणित पढ़ना है। उसके बाद क्या है, हिंदी हो गया, हिंदी भी तो आपको पढ़ना है ना, है ना। विज्ञान हो गया, विज्ञान भी तो पढ़ना है। सामाजिक विज्ञान हो गया यानी एसएसटी हो गया मेरे भाई, है ना। सामाजिक विज्ञान हो गया मेरे भाई, संस्कृत तो भी तो है, है ना, संस्कृत भी है। उसके बाद क्या है सर आपका, अंग्रेजी भी तो है। सब पढ़ना है मेरे भाई, सब पढ़ना है। तो टोटल सब्जेक्ट आपको सिर्फ पढ़ना है किसी भी सूरत में, सभी सब्जेक्ट को आपको प्राथमिकता देना है, इस बात को ध्यान रखना। मान लो कि अगर आपको ज्यादा रुचि है मैथ में, उसके बाद साइंस में, तो चलो हम इसमें दे देते हैं तीन तीन घंटा, क्या दिक्कत है, है ना। हिंदी में कम रुचि है तो आधो घंटा देते हैं कम से कम समय, है ना। लेकिन सभी सब्जेक्ट को आपको पढ़ना है। टॉप करने के लिए ना भाई, सभी सब्जेक्ट में कम से कम नब्बे प्लस आना चाहिए, है ना। तब ना हाँ, अंदर से फील जो होगा ना, अंदर से जो आवाज आएगा ना, आह, दिल गदगद हो जाएगा, ठीक है। तो आइए हम कुछ टिप्स बता देते हैं सर कि Topper बनने के कम से कम जो टिप्स हैं वो हम आपको बता देते हैं, किन किन बातों पे ध्यान देना है और किन किन बातों पे ध्यान नहीं देना है।
सर यहाँ पे क्या मैंने लिखा कि नियमित तय घंटे पढ़ाई करें। आप बना लो शेड्यूल में कि कम से कम हमको सात घंटा पढ़ना है, आठ घंटा पढ़ना है, नौ घंटा पढ़ना है, एकदम नियमित रूप से डेली आपको पढ़ाई करना है। हाँ सप्ताह में एक दिन छुट्टी मार लिए, कोई दिक्कत नहीं, मारो, है ना। क्योंकि देखो अगर महीने की बात किया जाए ना, तो अगर महीने की बात किया जाए तो मेरे ख्याल से एवरेज अगर निकाला जाए तो कम से कम हमको लगता है बाईस दिन पढ़ता होगा बच्चा, है ना। बाकी दिन तो छुट्टी मना लेता होगा, संडे को मना लिया छुट्टी, है ना, या फिर घर में किसी आ, की मतलब कोई काम आ गया, है ना, घर में कोई बीमार पड़ गया उनको लेके जाना है, है ना, फन्ना ढिमकाना सबको लेके जाना है, तो उसमें फंस जाते हैं बच्चे। कुछ बच्चे के ऊपर जिम्मेवारी नहीं होती है, लेकिन कुछ बच्चों के ऊपर होते हैं, ठीक है। नया सीखने की कोशिश करो, जब शुरुआती पढ़ाई में करते हो तो नया नया चीज़ों को सीखने की कोशिश करो, ठीक है, ओके, और समझने की भी कोशिश करो उसे, स्मार्ट तरीके से आप स्टडी करो। ऐसा नहीं कि चार घंटे पाँच घंटे या दस घंटे पढ़ रहे हैं लेकिन ध्यान कहीं और है। जो भी पढ़ो मेरे भाई, एकदम दिल लगा के पढ़ो, कम समय में ज़्यादा चीज़ों को बटोरने की कोशिश करो सर, है ना। आ, नोट्स तैयार करें, जो भी पढ़ते हो उसका एक अलग नोट्स तैयार करो कि भाई ये चीज़ हमें इंपॉर्टेंट लग रहा है, है ना, ये एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा, उसका नोट्स बनाओ मेरे भाई, है ना। हर टॉपिक को हर टॉपिक को क्या करो भाई, कंसेप्ट वाइज समझो, कंसेप्ट के साथ समझो, है ना। ऐसा नहीं कि रट्टा मारना है, है ना। रिवीजन तो करना ही आपको, क्योंकि रिवीजन में ही भैया डिवीजन है, सबसे बड़ी बात है रिवीजन करना है। उसके बाद प्रश्न पूछने में कभी संकोच ना करो, जहां आप पढ़ते हैं, है ना, अगर किसी भी चीज में आपको डाउट होता है, है ना, तो भाई डायरेक्ट एकदम पूछो। ऐसा नहीं कि हमें सर से डर लग रहा है, डरना तो बिल्कुल नहीं है सर, है ना, आपको बिल्कुल नहीं डरना है। जो भी आपको डाउट होंगे उसको आपको एकदम बेझिझक पूछ लेना है सर, है ना। आपको समय समय पे मॉक टेस्ट भी देना चाहिए, हमारे वेबसाइट पे चलता है मॉक टेस्ट, आप लोग जाकर के देख सकते हैं, है ना। Pankaj study centre dot com search करना, वहां पे सभी सब्जेक्ट का आप ऑनलाइन टेस्ट दे सकते हैं, ठीक है। उसके बाद भाई मॉडल पेपर सॉल्व ये सब जरूर करो, जो हमको दिया रहता है सेट वन सेट टू, उस सबको बनाने की कोशिश करो। परीक्षा में कठिन सवालों पर, जैसे कि आप एग्जाम देने जाते हैं तो भाई परीक्षा में जब जाते हैं तो जो कठिन सवाल होते हैं उस पर ज़्यादा समय आपको बर्बाद नहीं करना है, है ना, ज़्यादा वक्त बर्बाद नहीं करना। अरे भाई नहीं बन रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है, नहीं बन रहा है, हम क्यों जाएं उस पर समय बर्बाद करने, छोड़ दो उसको, कहानी खत्म करो, है ना। स्वास्थ्य पे तो ध्यान देना ही आपको पढ़ने के साथ साथ, है ना। सभी विषय को प्राथमिकता देना है, जैसा मैंने शुरू में ही बोला है कि हर एक सब्जेक्ट को आपको पढ़ना है। अब रही बात अपनी पुरानी गलतियों से सीखना है, जैसे कि आप कोई सवाल बनाते हैं, कोई क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, जहां आप गलती कर लेते हो, है ना, कहां हम फंस जाते हैं, उससे आपको सीखना है कि भाई यहाँ पे मैं फंस जाता हूं, उस पर आप कहीं भी सर से पूछो या यूट्यूब पे सर्च करके उस चीज़ को समझो, उस कंसेप्ट को डाउट जो होता है वो क्लियर करो, है ना। आ, सुनने की आदत डालो, सुनने की आपको आदत डालना है, जो भी सर बोलते हैं क्लास में उस पर सुनने की फोकस करो, है ना, उस पर ध्यान दो, ठीक है, ओके।
क्लास में पीछे बैठने से बचना चाहिए आपको, ज़्यादा बहुत पीछे नहीं जाना चाहिए, है ना, क्योंकि सर की आवाज़ वहाँ तक पहुँच नहीं पाएँगे और सर का जो नज़र है आप पे भी नहीं रह पाते हैं, है ना। ध्यान हटाने वाली चीज़ें जो भी होती हैं उनसे दूर रहो। ध्यान हटाने वाली चीज़ें जैसे पढ़ाई के साथ साथ हो सकता है मोबाइल है, है ना, तो अगर मोबाइल से कोई बच्चे पढ़ाई करते हैं तो इंस्टाग्राम का नोटिफिकेशन, यूट्यूब शॉर्ट्स का नोटिफिकेशन, ये सब बंद रखो, कोशिश करो ये सबसे दूर रहें। और भी चीज़ें ध्यान से हटने वाली चीज़, मतलब अगर ध्यान से हटाने वाली चीज़ कुछ और भी हो सकती है, जैसे कि कॉल आ गया, है ना, किसी का भी कॉल आ सकता है, आपके उसका भी कॉल आ सकता है, तो सबको मार दो ब्लैक लिस्ट <laughs> समझ रहे कुछ समय के लिए कि भाई हमें पढ़ना है और अभी हम इस सब के चक्कर में नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। कमजोर विषयों पर अधिक ध्यान दे सर, जो भी कमजोर विषय हैं उस पर ज्यादा फोकस करें, है ना। उसके बाद अपनी हैंडराइटिंग सुधारे, एकदम करेक्ट है भाई। जब चेकर जो चेक करता है ना, जब आप लिख देते हैं, जब चेक करता है कॉपी, तो हैंडराइटिंग पर काफ़ी ज़्यादा वो ध्यान देता है, देख लेता है कि हैंडराइटिंग अच्छा है तो अच्छा बच्चा पढ़ा होगा लिखा होगा तब ना हैंडराइटिंग अच्छा है, उस हिसाब से वो खुश हो जाता है, ऐसे ही नंबर दे देता है, है ना। ऑनलाइन वीडियो के द्वारा टॉपिक को अपना क्लियर करें, है ना। उसके बाद आलस से पढ़ाई कभी ना करें, नींद आ रही है तो सो जाने का, फिर उठने का, है ना, और पढ़ने का बढ़िया से। तो मेरे भाई मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, love you, है ना, धन्यवाद।